इस tutorial में हम ये बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, find an irrational number between one by seven and two by seven. तो वन बाय सेवन ये एक रैशनल नंबर है और टू बाय सेवन ये भी एक रैशनल नंबर है, ठीक है। हमें Irrational number find out करना है। देखो Irrational number जो है, पहले तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि Irrational नंबर्स क्या होते हैं। कोई बात नहीं, नहीं पता मैं फिर से यहाँ पे बता देता हूँ। देखो Irrational number का मतलब कि एक ऐसा नंबर जिसका डेसिमल पार्ट एक तो होना चाहिए, दूसरा वो इनफाइनाइट होना चाहिए यानी कि ख़त्म ही नहीं होना चाहिए कभी, और तीसरा वो नॉन रिपीटिंग होना चाहिए, नॉन रिपीटिंग, ठीक है। जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूँ, वन पॉइंट ज़ीरो वन, फिर मैं लिखता हूँ उसे ज़ीरो ज़ीरो वन, फिर ज़ीरो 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 वन, फिर ज़ीरो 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 वन, फिर उसके बाद zero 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 one and so on. मतलब यहाँ पे एक ज़ीरो थी, यहाँ पे दो ज़ीरोज़ आ गई, फिर तीन ज़ीरोज़ आ गई, फिर चार ज़ीरोज़ आ गई, फिर पाँच ज़ीरो आ गई एंड सो ऑन। मैं चलता ही जाऊँगा इन्फिनिटी तक। तो क्या इसमें कुछ रिपीट हो रहा है कि बार बार कुछ रिपीट नहीं हो रहा है, ठीक है। कोई भी ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं है डिजिट्स का जो बार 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 रिपीट हो रहा है। तो ये एक बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल होता है एक Irrational number बनाने का, ठीक है। इसी तरह की एक और एग्जाम्पल हो सकती है one point one zero one one zero one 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 zero one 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 zero, right and so on. चाहे जीरो जीरो का कॉम्बिनेशन लगा लो या वन वन के लगाते जाओ, तो ये भी एक Irrational number हो गया, ठीक है। जस्ट इन केस अभी भी कंफ्यूजन है Irrational number के बारे में, तो जो टॉप राइट कॉर्नर में मैं लिंक दे रहा हूँ उसको देख लेना, उससे सब कुछ समझ में आ जाएगा। ओके, अब मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको Irrational number पता है कि क्या होता है। अब देखो कोई भी नंबर हो मेरे पास, कोई भी नंबर, ठीक है, जैसे टू हो, फोर हो, सिक्स पॉइंट फाइव हो, एट पॉइंट नाइन हो, कोई भी नंबर हो, अगर उसके पीछे मैं इस तरह से ये जैसे ये एक पैटर्न बन रहा है, ये पैटर्न उसके एंड में अगर लगाना शुरू कर दूं तो वो Irrational number बन जाएगा एक, राइट। तो यही काम हमने यहाँ पे करना है। देखो वन बाय सेवन को अगर मैं डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करूँ, ये आप खुद ही कर लेना, तो ये कितना बनता है zero point one four two eight five seven, again one four two eight five seven and so on. तो यानी कि ये पोर्शन रिपीट हो रहा है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ zero point one four two eight five seven bar, ठीक है। इसी तरह से टू बाय सेवन जो है वो मेरा बनता है zero point two eight five seven one four, ठीक है। ये आप खुद ही कैलकुलेट करके देख लेना। तो ये रिपीट होते हैं, बार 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 रिपीट हो रहे होंगे। तो ये दो रैशनल नंबर्स हैं, मुझे इनके बीच एक Irrational number निकालना है। कितना सिंपल है देखो, ये zero point one four, zero point one four onwards है, ये ज़ीरो पॉइंट टू एट ऑनवर्ड्स है। तो मैं अगर एक नंबर ले लूँ से ज़ीरो पॉइंट वन फाइव, अगर मैं 0.15 नंबर लूँ तो ये तो एक रैशनल नंबर है, लेकिन ये इससे बड़ा है, 0.14 से बड़ा है और 0.28 से छोटा है। अब इसके पीछे अगर मैं 0 1 0 0 1 0 0 0 1 0 0 0 0 1 एंड सो ऑन, ये पैटर्न अगर इसके पीछे लगाना शुरू कर दूं तो ये नंबर क्या आ जाएगा, ये एक IrrationalNumber हो गया जो इस नंबर से वन बाई सेवन से बड़ा है और टू बाई सेवन से छोटा है। इसी तरह से चाहे आप 0.16 ले लो, 17 ले लो, क्योंकि वो सारे इसके बीच में आते हैं। चाहे यहाँ पे इस तरह का कॉम्बिनेशन लेते जाओ, चाहे लास्ट में इस तरह का कॉम्बिनेशन लेते जाओ, चाहे आप अपनी तरफ से कोई भी इस तरह का कॉम्बिनेशन बना लो जो रिपीट ना होता हो, लेकिन एक पैटर्न सा बना सकते हो आप, और उसके हिसाब से आप जितने चाहो IrrationalNumbers किन्हीं भी दो नंबर्स में फाइंड आउट कर सकते हो। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.